आदाब आज हम आपके लिए कुल्फी बनाएंगे लेकिन एक बिल्कुल ही नए अन्दाज में हम आपके लिए कुल्फी बनाएंगे इस कुल्फी का हमने नाम रखा है केरेमेलाइज गन्ने की कुल्फी इसके लिए हमने एक लिटर फुल क्रिम दूद लिया है इसको हमने बॉइल कर लिया है, कुछ हमने कटे हुए बदाम और कटा हुआ पिस्ता लिया है, थोड़ा इलाइची पाउडर, थोड़ी जाफरा ली है, इसको हमने गरम दूद में बिगो दिया है, एक कटोरी शक कर ली है, आप अपने टेस्ट के मताबिक भी ले सकते हैं, एक एक टेबली स्पून कॉर्ण फलॉर लिया है, एक गलास गन्य का हमने जूस लिया है, दूद हमारा बॉइल है, इसको हमने गैस कर पर लग दिया है, और चीनी हम इसमें टाल देंगे, थोड़े कटे हुए बदाम भी टाल देंगे, कटा हुआ पिस्ता, जाफरान, थोड़ा एलाइची पाउडर डालके, इसको हम उबलने के लिए रग देंगे, दूद बॉल हो रहा है, हम थोड़ा गरम दूद कौन फलॉर में डाल देंगे, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए हमने कॉन फ्लॉर की थोड़ा दुड़ाड डालके अच्छेए डाले से मिक्स कर लिया है अब हम रेगुलर चम्माच साथ लाका शाबू और युकं ककू les to Go गाडा हुने तक टोड़ा बोइल कर लेंगे दूद को हमें गाड़ा होने तब बॉइल कर लिया है यह देखिए इसका टेक्चर हमको बिल्कुल इसी तरीके के रखना है इतना ही गाड़ा रखना है अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको रूम टेंप्रेचर पर ठंडा होने देंगे देखिए कुलफी का दूद अच्छे से ठंडा हो चुका है हमने चाहों तरफ से भी इसके किनारत पर जमावा दूद था इसको भी अठा दिया है अब एक बरतन में हम इसको ट्रांसफर कर देंगे देखिए हमने इस बरतन में कुलफी के दूद को ट्रांसफर कर दिया है और इसको ढगा देंगे अब हम इसको ढग देंगे और फ्रीज में 5-6 गंटे के लिए जमने के लिए रख देंगे कुलफी हमने जमाने के लिए फ्रीजर में रख दी है अब हम गन्रांसफे को थोड़ा बॉयल कर देंगे अससे हम इसको वाईल कर देंगे अब देखिए हमने गन्रे को अधिर लटाते वे इतना पकाद आहे इसको इतना रीडूस कर लिए ही देखिए और इसका कलर भी एक कैरेमलाइज जैसा हो गया है बस थोड़ा और पका के हम इसको ठंदा कर लेंगे अब हम गैस की फिलेम को बंद कर देंगे और इसको ठंदा होने देंगे रीज्जेर में से हमने कुल्फी को निकाल लिया और आप इसको तकना ख़ोन लेते हैं। देखिए kuल्फी हमारी जमचुकी है ow हम इसको अर्वाद में निकाल लेंगे देखिए हमने प्लेट में कुल्फी को निकाल लिया गर्मी बहुत है पिगल रही है हम जट से केरेमलाइज गन्ने का जूस डाल देंगे थोड़ा कटे वे बदाम पिष्टी भी डाल देंगे और इसको फॉरण सेट होने के लिए फ्रीजर से निकाल दिया है देखिए कितना अच्छा कलर आया है आपको ऐसे लग रहा है कि जैसे तो ही हम केक रखा है हमारे सामने अब हम इसको कट कर लेंगे केरेमलाइज गन्ने की कुल्फी है यह आप जरू ट्राइ कीजिए शायद आपने पहले कभी इसको ट्राइन निके होगा इस बार जरू ट्राइ कीजिए केरेमलाइज गन्ने की कुल्फी यूटूब पे भी शायद पहली बार ही हम शेयर कर रहे है आपके साथ में अगर आपको हमारी रेसेपी पस सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन विदर आईए शुक्रिया और नाफिज